युहन्ना का प्रकाशित वाक्य तीसरा अध्याय और सरदीस की कलीसिया के दूत को यह लिख कि जिसके पास परमेश्वर की साथ आत्माएं और साथ तारे हैं, यह कहता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूँ कि तू जीवता तो कहलाता है, पर है मरा हुआ, जागरत रहे, और उ तू ने किस रीती से शिक्षा प्राप्त की और सुनी थी, और उसमें बना रहे और मन फिरा, और यदि तू जागरत न रहेगा, तू मैं चोर की नई आ जाऊंगा, और तू कदापी न जान सकेगा कि मैं किस घड़ी तुछ पर आ पड़ूंगा, पर हां, सरदीस में तेरे यहां कुछ ऐसे लोग हैं, जिन्होंने अपने अपने वस्तर अशुद नहीं किये, वे श्वेत वस्तर पहने हुए मेरे साथ घूमेंगे, क्योंकि वे इस योग्य हैं, जो जै पाए, उसे इसी प्रकार श्वेत वस्तर पहनाया जाएगा, और मैं उसका नाम जीवन की पु कलीसियाओं से क्या कहता है, और फिलेदिल्फिया की कलीसिया के दूत को यह लिख, कि जो पवित्र और सत्य है, और जो दावत की कुझी रखता है, जिसके खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता, और बंद किये हुए को कोई खोल नहीं सकता, वे यह कहता है, कि मैं तेरे का का पालन किया है और मेरे नाम का इंकार नहीं किया। देख मैं शैतान के उन सभावालों को तेरे वश में कर दूंगा जो यहूदी बन बैठे हैं। पर है नहीं, बरन जूट बोलते हैं, देख मैं ऐसा करूंगा कि वे आकर तेरे चरणों में दंडवत करेंगे और यह जान लेंगे कि मैंने तुझ से प्रेम रखा है। तब चौबीसों प्राचीन सिहासन पर बैठने वाले के सामने गिर पढ़ेंगे और उसे जो युगानियुक जीवता है प्रणाम करेंगे और अपने अपने मुकुट सिहासन के सामने यह कहते हुए डाल देंगे कि हे हमारे प्रभू और परमेश्वर तु ही महिमा और आदर और सामर्थ के योग्य है क्योंकि तु ही ने सब वस्तों स्रजी और वे तेरी ही इच्छा से थी और स्रजी गई जो जैपाए उसे मैं अपने परमेश्वर के मंदिर में एक खंभा बनाऊंगा और वह फिर कभी बाहर ना निकलेगा और मैं अपने परमेश्वर का नाम और अर्थात नए यरुशलेम का नाम जो मेरे परमेश्वर के पास स्वर्ग पर से उतरने वाला है और अपना नया नाम उस पर लिखूंगा जिसके कान हों वह सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है और लौदी किया की कलीसिया के दूद को यह लिख कि जो आमीन और विश्वास योगि और सच्चा गवा है और परमेश्वर की स्रस्टी का मूल कारण है वह यह कहता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूं कि तू न तो ठंडा है और न गर्म भला होता कि तू ठंडा या गर्म होत सो इसलिए कि तू गुनगुना है और न ठंडा है और न गर्म मैं तुझे अपने मुह में से उगलने पर हूँ। तू जो कहता है कि मैं धनी हूँ और धनवान हो गिया हूँ और मुझे किसी वस्तू की घटी नहीं और यह नहीं जानता कि तू अभागा और तुछ और कंगाल और अंधा और नंगा है इसलिए मैं तुझे सम्मति देता हूँ कि आग में ताया हुआ सोना मुझ से मोल ले कि धनी हो जाए और श्वेत वस्त्र ले ले कि पहिन कर तुझे अपने नंगेपन की लज्जा ना हो और अपनी आँखों में लगाने के लिए सुर्मा ले कि तू देखने लगे मैं जिन जिन से प्रीती रखता हूँ उन सब को उलहना और ताड़ना देता हूँ इसलिए सरगर्म हो और मन फिरा देख मैं द्वार पर खड़ा हुआ खटखटाता हूँ यदि कोई मेरा शब्द सुनकर द्वार खोलेगा तो मैं उसके पास भीतर आकर उसके सिहासन पर बैठ गया जिसके कान हो वह सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है